सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। आइए दोस्तों Midcapnifty, Bankex और सेंसेक्स की जो एनालिसिस करते हैं monday के लिए और जानते हैं कि कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है। साथ में डिजिटल ऑप्शन चैन को भी एनालाइज करेंगे। उसके पहले आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपने निफ्टी वाली वीडियो नहीं देखी है जरूर देख लीजिएगा, जिसमें एफ एंड ओ डेटा के हम लोग एनालिसिस करते हैं और एक म्यूचुअल फंड या पोर्टफोलियो के लिए जो मिलियन डॉलर क्वेश्चन आ रहा था उसके ऊपर भी मैंने एक आंसर किया है, जस्ट इन टू मिनट वीडियो, इसको भी देख लीजिएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करेंगे यहाँ पे Midcapnifty की। देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल जो है जनरेट हो चुका है, काफ़ी एक बिग जो है बार कैंडल यहाँ पे आ चुकी है, जो कि आप देख सकते हैं आपके सामने ये कैंडल जो है यहाँ पे फॉर्म होती हुई जो है दिखाई दे रही है। और ये कैंडल का जो मेन पार्ट है ये है कि इसमें एक रेजिस्टेंस भी जस्ट यहीं पे जो स्टेबल है, जो कि रेजिस्टेंस आपका ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड के करीब जाके बना हुआ है। सो, आने वाले टाइम के लिए twelve thousand five hundred eleven का जो एरिया है एक रेजिस्टेंस की तरफ वर्क करेगा और बेटर जो सपोर्ट अवेलेबल है वो ट्वेल्व थाउजेंड फोर्टी थ्री पे अवेलेबल है, या राउंड फिगर में आप इसको ट्वेल्व थाउजेंड भी ले सकते हो। अब जो monday की एक्सपायरी है वो किस हिसाब से प्ले करनी है, किस हिसाब से काम करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर कोई भी बड़ा गैप डाउन हो गया, सपोज कीजिए कि किसी रीजन से अगर कोई बड़ा गैप डाउन हो जाता है तो बाज़ार आपको रिकवरी दिखाएगा। अगर कोई अच्छा खासा गैप अप होगा तो भी एक वहाँ से आपको थ्रोबैक आता हुआ जो है दिखाई देगा। अब उस थ्रोबैक को चेक करना है कि वो सस्टेन कर रहा है कि नहीं। अगर वो थ्रोबैक सस्टेन किया तो हम उसको बाई में कन्वर्ट कर सकते हैं। I mean to से कि अगर सपोज कीजिए कि बाज़ार यहाँ से यहाँ पे ओपन हो गया डायरेक्ट रेजिस्टेंस के पास, then after ये थोड़ा सा कूल होना स्टार्ट किया और यहाँ पे होल्ड करने लगा और यहाँ से होल्ड करके अगेन ऊपर की तरफ डायरेक्शन शो करता है, तो हम यहाँ पे अपने बाई को जो है लेके ऑन कर सकते हैं। स्टार्टिंग के दस से पंद्रह मिनट काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। जिस हिसाब से बाज़ार की क्लोजिंग हुई है तो यहाँ पे जो है आपको वीकनेस ही दिखाई देगी, लेकिन बहुत दिनों से गिर रहे हैं, इंपॉर्टेंट लेवल के पास हैं, तो ये भी हमें अवॉइड नहीं करना है, क्योंकि ट्वेल्व थाउजेंड वन हंड्रेड से लेके टू हंड्रेड भी एक सपोर्ट एरिया है, भले ही स्मॉल सपोर्ट है। हालांकि बाज़ार जो है वीक ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसीलिए पहला अगर कोई भी गैप डाउन आता है तो हम उसको वेट करेंगे थ्रो बैक पे कि चेक कर लें उसको कि क्या हो रहा है वहाँ पे, वो थ्रो बैक होल्ड हो रहा है नहीं हो रहा है। अगर थ्रो बैक होल्ड नहीं होगा तो हम फिर सेल ऑन राइज का व्यू लेके चलेंगे और उसके हिसाब से अपना काम जो है यहाँ पे कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों सेंसेक्स के ऊपर। तो देखिए सेंसेक्स ने अपने इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक कर दिया था, एटी था, एटी वन थाउजेंड वाला काफ़ी डिसेंट तरीके से ब्रेक हुआ है। अब जाके जो रेजिस्टेंस क्रिएट हो चुका है वो eighty thousand five hundred zone पे क्रिएट हो चुका है। एंड सपोर्ट जो है यहाँ पे एक तो खुद का सपोर्ट है जो जहाँ पे क्लोज हुआ है सेवन नाइन फाइव हंड्रेड के पास, बिल्कुल इसी के पास क्लोज हुआ है। दूसरा जो बड़ा सपोर्ट है वो सेवेंटी एट थ्री हंड्रेड के पास है।
तो सेंसेक्स खुलने के बाद हो सकता है कि हमें गैप अप दिखाए या पुल बैक दिखाए, तो हमें चेक करना है कि क्या वो एटी थाउजेंड का लेवल होल्ड कर रहा है या नहीं। अगर होल्ड करेगा तो हम वहाँ पे बाई के लिए सोचेंगे, अगर होल्ड नहीं करेगा तो हमारा जो व्यू होगा वो सेल होगा। लेकिन चूँकि फ्राइडे को इसकी एक्सपायरी होती है तो मंडे को नॉर्मली हम लोग इसको नहीं प्रेफर करते हैं। बेटर होगा कि हम लोग बैंक एक्स पर फोकस करेंगे। और इसका रीज़न ये भी है कि ऐसे ही बैंक रिजल्ट आ चुके हैं, रिजल्ट अच्छे हैं। अब हमें ये देखना है कि बैंक निफ्टी या बैंक एक्स किस हिसाब से काम करते हैं। अब जिस हिसाब से एशियाई बैंक हमें प्रदर्शन दिखाता हुआ नजर आएगा उसी हिसाब से ये लोग काम करेंगे। बाजार की अगर ऐसी सिचुएशन नहीं होती तो कहने में कोई दिक्कत नहीं थी कि बैंक एक्स छः सात सौ पॉइंट जो है भाग जाएगा। बट चूंकि बाजार की सिचुएशन थोड़ी मुश्किल में है तो थोड़ा सा कहना मुश्किल है। स्टिल एक लेवल है, अभी आप क्लोज हुए हैं फिफ्टी एट थाउजेंड के करीब में, इधर उधर कहीं भी खुलते हैं और अगर फिफ्टी एट थाउजेंड होल्ड कर रहे हैं तो यहाँ से लॉन्ग के लिए ज़्यादा प्रेफरेबल होगा, क्योंकि हमारा स्टॉप लॉस काफ़ी क्लोज में होगा जो कि fifty seven eight seventy five का होगा। अगर कोई गैप अप हुआ और ये डायरेक्टली फिफ्टी एट एट हंड्रेड के जोन में खुल गया तो हमें वेट करना पड़ेगा एक पुल बैक आने का, सॉरी थ्रो बैक आने का। इस थ्रो बैक पे हम वेट करेंगे, सस्टेन करेंगे कि नहीं करेंगे बाजार ये देखेंगे। अगर बाजार सस्टेन करते हैं तो हम वहाँ से बाय एंड डिप की रणनीति अपनाएंगे और उसमें से कुछ गेन लेने की कोशिश करेंगे। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों ऑप्शन चेन पे। तो सबसे पहले बात करेंगे मिड कैप निफ्टी का। तो देखिए डेटा बीच में है, बहुत ज़्यादा निगेटिव नहीं है, बहुत ज़्यादा अच्छे भी नहीं है। टोटल कॉल सेलर सेवन लाख के करीब है और पुट सेलर जो है four lakh fifty one thousand के करीब है। कॉल पुट के बीच में ह्यूज डिफरेंस है, लेकिन मैंने इसलिए बोला कि बहुत अच्छे खराब इसलिए नहीं है क्योंकि बाजार ने रिकवरी शो की है, बीच में आगे क्लोज हुए हैं तो डेटा किसी भी साइड जाके चेंज हो सकता है। अब देखिए twelve thousand three hundred fifty पे ट्वेल्व थाउजेंड के सेलर हैं, देन आफ्टर ट्वेल्व थाउजेंड थ्री हंड्रेड पे नाइनटीन थाउजेंड के सेलर हैं, जो कि मेजोर एरिया के तौर पे देखे जाएंगे। सो डेटा के बेस पे कि अगर बाजार फ्लैट खुले और ट्वेल्व थाउजेंड थ्री हंड्रेड को सस्टेन करने लगे तो बाजार स्लिप करने के लिए रेडी है। अगर बाजार खुलने के बाद ट्वेल्व थ्री फिफ्टी को होल्ड करने लगे, उसके ऊपर मेंटेन करे तो सम शॉर्ट कवरिंग इसको चार सौ तक लेके आएगी। फर्दर फोर हंड्रेड डिसाइड करेगा कि शॉर्ट कवरिंग होगी या बाजार यहाँ से स्लिप करेगा। तो ये दोनों लेवल चार्ट पे मार्क करके रखिएगा। अब हम बात करते हैं दोस्तों सेंसेक्स की। तो सेंसेक्स का डेटा भी same like mid cap Nifty है। वीकेंड पे तो इसमें और जो है लाइट डेटा रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए थर्टी फोर लाख के कॉल सेलर हैं एंड ट्वेंटी फाइव लाख के पुट सेलर हैं। सो बहुत ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे नहीं है, लेकिन इनका डेटा चूँकि बहुत ज़्यादा नहीं होता है तो कंक्लूड करना थोड़ा सा जो है यहाँ पे मुश्किल होता है। यहाँ पे देखिए कॉल राइटिंग जो अच्छी खासी दिख रही है सेवेंटी नाइन फोर हंड्रेड पे दिख रही है, देन आफ्टर सेवेंटी नाइन सिक्स हंड्रेड पे है और पुट राइटिंग जो है दबा के हुई है जो कि seventy nine three hundred four hundred पे है। यानी कि एक बहुत ही क्रिस्टल क्लियर जो है मीनिंग है कि जहाँ पे हम बंद हुए हैं उसके 100 पॉइंट नीचे तक एक यहाँ पे अच्छा जो है सपोर्ट फॉर्म हो रहा है और अगर ये सपोर्ट बाजार होल्ड करेगा तो हमें यहाँ से रिकवरी देखने को मिल सकती है, तो हम उस रिकवरी में बाई करके पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन एनी how अगर 79 200 ब्रेक होने लगा तो यहाँ से फिर बाजार सेल हो जाएगा, क्योंकि जितने भी ये पुट सेलर आए हैं यहाँ पे राइटिंग किए हैं इनकी पोजीशन स्क्वायर होगी, फ्रेश सेलर आएंगे, स्टॉप लॉस हिट होंगे, तो इसकी वजह से बाजार यहाँ से स्लिप करना भी शुरू कर देगा। इसलिए सारा जो दारमोदार है सेंसेक्स का वो 79 300 से लेके 200 के ऊपर है। तो अब हम लोग Bankex का भी ऑप्शन चेंज जो एनालाइज कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए टू लाख के करीब कॉल सेलर हैं एंड वन फिफ्टीन के करीब पुट सेलर हैं। तो ओवरऑल डेटा के बेस पे इसके डेटा थोड़े से निगेटिव हमें दिख रहे हैं। यहाँ पे टोटल जो कॉल सेलर हैं जो कि ट्रैप होते हुए दिख रहे हैं 58,000 वाले, क्योंकि उनके ऊपर बाजार जाके क्लोज हुआ है, और जो पुट सेलर हैं 57,900 ये पावर में आते दिख रहे हैं और 58,000 वाले एक्स्ट्रा पावर में है क्योंकि इसके ऊपर बाजार क्लोज हुआ है 130.1। तो अब हमें किस लेवल के ऊपर फोकस करना है, तो हमें सिर्फ एक ही लेवल के ऊपर फोकस करना है और वो है अकॉर्डिंग टू डेटा 58,000। अगर इसके आप ऊपर रह रहे हैं तो आपको यहाँ से सेल अभी नहीं दबाना है और अगर आप इसके नीचे सस्टेन हो रहे हैं तो आपको बाई नहीं दबाना है और उसके अकॉर्डिंग काम करना है। डेटा ये क्लियर पिक्चर जो है दे रहा है, तो इसके अकॉर्डिंगली एक 58,000 पे मिड लाइन मार्क रखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे 10 से 15 मिनट बाजार किस साइड जो है डायरेक्शन लेने की कोशिश कर रहा है, किधर जो है ज़्यादा देर वो होल्ड कर रहा है, उसी साइड हमारी ट्रेड जो है ओपन होनी चाहिए और उसके साथ हमारा स्टॉप लॉस भी सिस्टम में आना चाहिए। सो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि ये जो छोटी सी एनालिसिस है मंडे के सेशन में आपको हेल्प करती हुई नजर आएगी। दोस्तों वीडियो से हेल्प हो रही है तो लाइक एंड शेयर कीजिए। फर्स्ट मैथ है तो टेलीग्राम और यूट्यूब दोनों को जो है ज्वाइन कीजिए। Thank you so much for watching. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में।